हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत आपको अपने प्यारे यूट्यूब चैनल indeforce academy सब टू स्टूडेंट विद्यार्थियों की सेवा में। दोस्तों, अपन AIRFORCE+NAVY 2017 के ऊष्मागतिकी के यानी हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, ऊष्मा और ऊष्मागतिकी के क्वेश्चन कर रहे हैं। हमने 75 क्वेश्चन कर लिए हैं 2017 AIRFORCE+NAVY के। अपन अब 76 से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करते हैं और हमने NAVY 2017 के केवल और केवल NAVY 2017 के हमने जो क्वेश्चन किए थे प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर के, आपको सारे Previous Year Questions की जो वीडियोज़ हैं उनका जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई है उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं AIRFORCE+NAVY 2017 के क्वेश्चन नंबर 76 से। According to first law of thermodynamics, एक शुरू के एक दो क्वेश्चन हैं वो थोड़े ब्लर टाइप में, धुंधले धुंधले से, बाकी आगे ठीक आ जाएंगे तो टेंशन मत लीजिए। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के अनुसार कौन सी बात सही है? तो देखो, heat neither enters nor leave the system, पहला ऑप्शन है। देखो, हीट सिस्टम से बाहर भी निकल सकती है और सिस्टम को मिल भी सकती है, यानी ये बिल्कुल गलत बात है। दूसरी चीज़ है heat is constant in isothermal system, बिल्कुल सही है। अगर आपके पास एक ऐसा सिस्टम है जो आइसोथर्मल है, वहाँ पे हीट कांस्टेंट रहेगी, है ना? हाँ सर बिल्कुल सही है। अरे नहीं है, मेरे गलत बोलने से क्या हो जाएगा, ये भी बिल्कुल गलत है। हीट जो कांस्टेंट रहेगी वो रहेगी एडियाबैटिक प्रोसेस में। किस में? एडियाबैटिक प्रोसेस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनर्जी इज कंजर्व, ये बिल्कुल सही है। जो हीट का फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है वो केवल एनर्जी कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है, एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल पर आधारित है, यानी C answer is the right answer. Next question है, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों कम से कम 5 या 6 बार एक साल में रिपीट हो लेता है, ये एक लगभग आपको हर शिफ्ट में देखने को मिलता है, बिल्कुल कॉमन सा क्वेश्चन है। ठीक है, 2017 में भी ये 2-3 बार आया, मैं 2-3 बार करवा चुका हूँ इस पीडीएफ में। स्टार्ट करते हैं कि real gas obeys ideal gas, जो रियल गैस है वो आइडियल गैस की तरह बिहेव कब करेगी? जो रियल गैस है वो आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी लो प्रेशर यानी कम दाब पर एंड हाई टेम्परेचर उच्च ताप पर। ये बात हमेशा ध्यान में रखना, अगर आप किसी भी रियल गैस को चाहते हो कि वो आइडियल गैस की तरह बिहेव करें तो वो लो प्रेशर पर और हाई टेम्परेचर पर रियल गैस है वो आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी, तो समझ लेना ये बात आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है at the same temperature, same temperature पे काइनेटिक एनर्जी होगी वो हाइड्रोजन गैस की और ऑक्सीजन गैस की, उनका रेशियो क्या होगा? टेम्परेचर सेम है लेकिन आपको हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस की काइनेटिक एनर्जी के बीच का रेशियो निकालना है। तो दोस्तों ये बात ध्यान में रखना, जो काइनेटिक एनर्जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है, directly proportional to absolute temperature.
लेकिन टेम्परेचर तो सेम है, लेकिन independent of the kind of gas. Kinetic energy ये मतलब नहीं रखती कि गैस किस टाइप की है, काइनेटिक एनर्जी टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, ठीक है। ये डिपेंड बिल्कुल नहीं करे। आपने अगर 35 डिग्री सेल्सियस पर किसी भी गैस को रख दिया तो सबकी काइनेटिक एनर्जी बराबर होगी। आपने 100 डिग्री सेल्सियस पर किसी भी गैस को रख दिया तो गैस से कोई मतलब नहीं है, उनकी काइनेटिक एनर्जी सेम होगी। यानी अगर टेम्परेचर सेम तो समझ लो काइनेटिक एनर्जी सेम, चाहे वो गैस कौन सी भी हो। यानी जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा बताओ। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वन रेशियो वन, यानी A option is the right answer. Next question है, at which temperature the speed of sound will be same as that speed of sound in oxygen. दोबारा देखो, किस टेम्परेचर पर जो साउंड की स्पीड है हाइड्रोजन पर वो ही साउंड की स्पीड हो जाएगी ऑक्सीजन पर, अगर टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस दे रखा। दोबारा समझना क्वेश्चन, ये कह रहा है कि in which temperature the speed of sound in hydrogen, hydrogen gas को किस टेम्परेचर पर रखें कि उनमें से जो साउंड की स्पीड होगी वो सेम हो speed of sound in oxygen at hundred degree Celsius. अगर ऑक्सीजन 100 डिग्री सेल्सियस पर रखी हो तो उसके अंदर से जो स्पीड की साउंड हो उसके बराबर हो। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या है, देखो जो स्पीड होती है वो होती है directly proportional to temperature inversely proportional to root of mass, ठीक है। सबसे बात पहले बात करते हैं किसकी, हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन का टेम्परेचर हमको दे नहीं रखा, टी मान लो। हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर मास हमें पता है कितना, दो, अपॉन में वेलोसिटी तो सेम रहेगी। ऑक्सीजन का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस दे रखा है, यानी 273 प्लस 100 373 केल्विन, अपॉन में ऑक्सीजन का मास कितना होता है 32, है ना। यानी करेक्ट आंसर क्या हो गया, आप इन दोनों का रेशियो निकालोगे, दोनों को आप डिवाइड करोगे, आपके पास टेम्परेचर की वैल्यू आ जाएगी। कैसे, वी से वी कैंसिल, यानी वन, रूट से रूट कैंसिल, क्योंकि उधर तो वन है, तो आप इसे सोल्व कर लीजिए, आपकी जो वैल्यू आएगी टी की वो लगभग मेरे अनुसार आ जाएगी 249 के अप्रोक्स। देखो देखते हैं इसमें आंसर क्या है। इसका आंसर होगा minus two forty nine point seven degree Celsius, correct answer हो गया। आपका जो टेम्परेचर आएगा वो दोस्तों केल्विन में आएगा, उस केल्विन को आपको डिग्री सेंटीग्रेड में बदलना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which temperature the speed of the sound in air will be equal to 1.6 times of the speed of the sound in air. अब की बार गैस अलग अलग नहीं है, एयर की बात हो रही है, लेकिन कह रहा है कि टेम्परेचर को कितना बढ़ाएं या कितना कम करें कि जो साउंड की स्पीड है वो 1.6 गुना हो जाए, 1.6 टाइम्स हो जाए। अभी अभी तो बताया मैंने, velocity directly proportional to root T यानी टेम्परेचर। तो शुरू में वेलोसिटी v है, टेम्परेचर T है। अब कह रहा वेलोसिटी होगी 1.6 गुणा, तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, T डैश मान लो, ठीक है। आप इससे सोल्व करो, ठीक है, v अप v से v कैंसिल हो गया, one upon one point six equals to root T upon T dash, ठीक है। तो T डैश निकालो आप, अगर आप T डैश निकालेंगे आपका जो टेम्परेचर आएगा, एक बात ज़रूर ध्यान में रखना आप, T यहाँ पे 25 डिग्री सेल्सियस नहीं रखना है, आपको केल्विन में रखना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, इसका आप आंसर अप्रोक्स 490 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। What temperature is the same on the Celsius scale as well as on Fahrenheit scale? किस टेम्परेचर पर सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल बराबर होगा? वैसे आपको ये डायरेक्ट भी याद होना चाहिए, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस या फिर माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट, दोनों माइनस फोर्टी डिग्री पे उतना ही सेल्सियस होता है उतना ही फ़ारेनहाइट होता है। और वैसे भी अगर आप निकालना चाहो तो आप निकाल सकते हो, कैसे, F माइनस थर्टी टू अपॉन में nine equals to C upon में फाइव, या फिर ये वन एट्टी और ये हंड्रेड, ठीक है। F और C इक्वल होना चाहिए, यानी F की जगह C रख दो। अगर आप इसे सोल्व करेंगे आपको उत्तर आ जाएगा माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट या सेल्सियस, जो भी है सेम तो होगा ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो what temperature is the same, sorry 100 gram ice is mixed with 100 gram water at 20 degree Celsius, the temperature of the mixture. दोस्तों अगर 100 ग्राम आइस को अगर आप 100 ग्राम वाटर में मिलाओगे तो वाटर का इतना हीट नहीं होती कि उस आइस को गर्म कर सके, यानी अप्रोक्स इसका जो टेम्परेचर माना जाता है वो माना जाता है 0 डिग्री सेल्सियस, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन। देखो मैंने इसलिए कहा है कि अगर 100 ग्राम आइस है, अगर वाटर भी 100 ग्राम हो तो जो टेम्परेचर वो लगभग आइस के लगभग जितना ही होता है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे 1 किलोग्राम वाटर दे रखा होता, 2 किलोग्राम वाटर दे रखा होता, तो फिर आपको कैलोरीमीटर अप्लाई करना होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, helium gas is filled with a close vessel. Helium gas है वो क्लोज वेसल से फिल कर दी गई, भर दी गई, एक मतलब क्लोज वेसल क्लोज बर्तन में। When it is heated from 300 kelvin to 600 kelvin, यानी उसका टेम्परेचर बढ़ा दिया गया, उसे एक बर्तन में डाल दिया गया, टेम्परेचर बढ़ा दिया गया 300 केल्विन से 600 केल्विन, यानी 2 गुना टेम्परेचर कर दिया गया, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी बढ़ जाएगी? तो दोस्तों kinetic energy directly proportional to temperature होता है। थोड़ी पिछले से पिछले मॉक टेस्ट में हमने क्या था, kinetic energy directly proportional to या फिर equals to one upon two three K T, यानी कहने का मतलब है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर। अगर आपने टेम्परेचर को 300 से 600 केल्विन किया है, यानी आपने डबल किया है, इसका मतलब आप ये समझो कि काइनेटिक एनर्जी भी डबल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, equal volume of gases at the same temperature and pressure contain same number of molecules. ये कह रहा कि अगर आपने मान लो थ्री मीटर क्यूब या फिर थ्री सेंटीमीटर क्यूब जो भी मानो, इतनी आपने गैस ले रखी है, अगर वो सेम टेम्परेचर सेम प्रेशर पर हैं तो उनके अंदर जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे वो भी सेम होंगे। ये बात किसने कही थी दोस्तों? ये कही थी एवोगेद्रो ने। एवोगेद्रो ने ये बात कही थी, Avogadro's law. If you remove the atmosphere of the earth, अगर आप उन अर्थ के ऊपर से पूरा एटमॉस्फेयर हटा दें, वातावरण हटा दें, तो जो ड्यूरेशन ऑफ डे, तो दिन है वो उसकी जो टाइम है, समय, वो बढ़ जाएगा, घट जाएगा। तो दोस्तों अगर आप उन वातावरण हटा दें तो ड्यूरेशन ऑफ डे इंक्रीज हो जाएगा। क्यों इंक्रीज हो जाएगा? बिकॉज, अ, जो सन की जो लाइट है वो हमारे पास सीधी आनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है, वो रिफ्रैक्ट नहीं होंगी। यानी करेक्ट आंसर क्या हो गया? विल इंक्रीज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है for a diatomic gas. Diatomic gas क्या होता है दोस्तों? डायटोमिक गैस के लिए सीवी होती है five by two R, five by two R. C P आप निकाल सकते हैं ऐसे, C V minus C P minus C V equals to R. तो C V five by two R I है तो इसलिए आप सी पी भी निकाल सकते हैं। बाकी करेक्ट आंसर है ये C V equals to five by two R. Next question है the temperature of a cup of tea is decrease by dipping a spoon in it. एक कप है, ठीक है, उसका टेम्परेचर कम कर दिया गया, उसमें एक स्पून डुबो दी गई। The most stable substance used for it assuming mass of each same it. ये कह रहा है कि आप गर्म चाय में अगर चम्मच डुबोते हैं तो चम्मच भी कुछ टेम्परेचर एब्जॉर्ब कर लेती है, यानी गर्म हो जाती है। तो ये कह रहा किस मटेरियल की अगर अपन चम्मच डालें ताकि सही रहे वो, मतलब जल्दी से चाय ठंडी हो जाए। तो स्टील की जो स्पेसिफिक हीट है वो ज़्यादा है, स्टील ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब कर सकता है। करेक्ट आंसर क्या है दोस्तों? B option. Steel is the good conductor of heat, steel is the good conductor of electricity, ठीक है। Steel is the good conductor of sound waves, longitudinal wave जिसे अपन कहते हैं, तो याद रखना आप। The normal process of convection, convection के लिए दोस्तों कन्वेक्शन की जो नॉर्मल प्रोसेस है वो है मीडियम। अगर बिना मीडियम कन्वेक्शन प्रोसेस नहीं हो सकती, कन्वेक्शन के थ्रू वेव्स जब भी ट्रांसफ़र होंगी तब कोई ना कोई मीडियम होगा, बिना मीडियम के केवल रेडिएशन हो सकता है, यानी करेक्ट आंसर क्या हो गया? Any medium. An isochoric process is one which take place. Isochoric process क्या होती है? आइसोकोरिक वो प्रोसेस जो कि कांस्टेंट वॉल्यूम पर रहे, एट कांस्टेंट वॉल्यूम, यानी करेक्ट आंसर क्यों कैंसिल हो गया? C option. आइसोबारिक क्या होती है? आइसोबारिक कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है। एडियाबैटिक क्या होती है? Constant heat. आइसोथर्मल क्या होती है? Constant temperature.
कार्नोट इंजन ऑपरेट किस कारण होता है? कार्नोट इंजन जो ऑपरेट होता है वो होता है ड्यू टू स्टीम प्रेशर, भाप के प्रेशर के कारण, यानी करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? D option. Green house effect इसमें से कौन सी रेज के कारण होता है? तो ग्रीन हाउस इफेक्ट जो होता है वो होता है दोस्तों इंफ्रारेड के कारण। ये क्वेश्चन भी दो बार NAVY में आ चुका और दोनों लगातार शिफ्ट में आया था। 25 फरवरी 2018 को जब फर्स्ट टाइम ऑनलाइन हुआ था, इंफ्रारेड रेज के कारण ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a cyclic process the change in internal energy of a system. देखो जब प्रोसेस साइक्लिक हो, है ना, साइक्लिक प्रोसेस हो तो इंटरनल एनर्जी में जो चेंज होता है वो होता है जीरो, क्योंकि साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जीरो होता है। यानी करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? जो जीरो। याद रखना साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जीरो होता है, जिसके कारण चेंज इन इंटरनल एनर्जी भी जीरो होता है। By leaving the door of a small standard domestic refrigerator open, मान लो आपने किसी फ्रिज को खुला रख दिया तो जो रूम है वो क्या होगा? वो गर्म हो जाएगा। गर्म क्यों होगा, इसका कारण क्या है दोस्तों? इसका कारण है कि ये सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को वॉयलेट करता है। सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को ये उसका जो ये वॉयलेशन करता है। सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या है बताओ? एंट्रोपी एंथैल्पी पर होता है। सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन आप याद रखना अगर आपने फ्रिज के दरवाजे को खुला रख दिया तो जो रूम है वो गर्म हो जाएगा। ठीक है, वो क्यों होगा और वो किस लॉ को वॉयलेट करता है? तो ये सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को वॉयलेट करता है। एक स्पेयर है और एक क्यूब और एक थिन सर्कुलर प्लेट। आपके पास एक तो स्पेयर है, एक क्यूब है और एक थिन, यानी आपके पास एक प्लेट है गोल, सेम मटेरियल के बने हुए हैं और उनको सेम टेम्परेचर पर गर्म कर दिया गया 100 डिग्री सेल्सियस पर। तो सबसे पहले ठंडा कौन सा होगा, आप बताइए, सबसे पहले ठंडा कौन सा होगा? तो दोस्तों जो सबसे पहले ठंडा होगा वो होगा जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा से ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा है। तो सरफेस एरिया ज़्यादा से ज़्यादा किसका है बताओ? तो सरफेस एरिया सर्कुलर प्लेट का ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do we pour water as coolant in radiator of engine. मान लो आपके पास कोई कार है, उसमें आप पानी डालते हैं ताकि इंजन ठंडा रहे। तो ये कहता है कि पानी को ही कूलेंट के तौर पर, यानी एक ठंडक के तौर पर क्यों डाला जाता है? Because पानी है ना वो ज़्यादा टेम्परेचर को सोख सकता है, यानी जल्दी गर्म नहीं होता। कहने का मतलब है हीट एनर्जी सोखता रहेगा लेकिन गर्म नहीं होगा, ना इंजन को गर्म होने देगा। और इस प्रॉपर्टी को अपन कहते हैं हाई थर्मल कैपेसिटी। पानी की जो थर्मल कैपेसिटी है वो हाई है। एक closed bottle containing water is open on moon. एक आपके पास एक बंद पानी की बोतल थी, आपने चांद पर जाकर उसे खोल दी तो क्या हो जाएगा? तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए।
The water will boil, जो पानी वो उबलना शुरू हो जाएगा। उबलना मतलब उसके पार्टिकल उड़ने शुरू हो जाएंगे, वाष्प बन जाएंगे। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि वहाँ पे कोई एटमॉस्फेयर तो नहीं है, वहाँ पे कोई ग्रेविटी तो नहीं है, तो नीचे तो जाएंगे और वो वाष्प बन के हवा में उड़ने लग जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है relation between colour and temperature. ये रिलेशन दिया था वेंस ला ने, lambda equal inversely proportional to temperature. जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ही कम वेवलेंथ होगी, यानी करेक्ट आंसर कौन सा होगा? वेंस डिस्प्लेसमेंट लॉ। ये ही लॉ हमें वेवलेंथ और टेम्परेचर के बीच का रिलेशन बताता है। Which of the following is not true, इनमें से कौन सी चीज़ है वो ट्रू नहीं है? तो दोस्तों आइसोथर्मल प्रोसेस के कारण क्या होता है, temperature change in temperature zero, isobaric में change in pressure zero, isochoric में चेंज इन एनर्जी जीरो नहीं, आइसोकोरिक में चेंज इन वॉल्यूम जीरो आएगा और आइसो एडियाबैटिक में चेंज इन हीट जीरो सही है, यानी सी आंसर गलत है बिकॉज यहाँ पे चेंज आइसोकोरिक प्रोसेस में चेंज इन वॉल्यूम जीरो होता है। Which of the following is not a state function, इनमें से कौन सा एक स्टेट फंक्शन नहीं है, यानी जो पाथ पर डिपेंड करे ना कि स्टेट पर। तो दोस्तों आपको पता ही होना चाहिए वर्क डन है वो प्रोसेस पर, वो केवल पूरी प्रोसेस पर डिपेंड करता है, यानी वो स्टेट पर डिपेंड नहीं करता, इनिशियल और फाइनल स्टेट पर डिपेंड नहीं करता, वो पाथ पर डिपेंड करता है। यानी करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, वर्क डन। दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, आप ध्यान में रखना कि टेम्परेचर, एंट्रोपी और प्रेशर ये जो तीनों हैं ये है एक स्टेट फंक्शन और वर्क डन जो है वो है एक पाथ फंक्शन। ठीक है, आज हमारे 25 क्वेश्चन हुए हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा और आपका एग्जाम भी नज़दीक आने वाला है, ठीक है, तो इसलिए तैयारी आपकी कंटिन्यू रखिएगा। Thank you friends, have a nice day, love you all, जय हिंद, जय भारत।